हेलो फेंद्स, वेलकम तो स्पर्च हैप्स, मेरा नाम है स्पर्च माजर, आप सोच रहे हो विए कि मैं तो इस वीडियो क्योंने मना रहा था, मेरी इस समर मॉलेडिस चल रही थी, इसलिए मैं अपनी फैमिली के साथ गूमने गिया वा था, और अब मैं वीडियो मनाना कर रहा हूँ, आपको याद है मेरी लास्ट वीडियो कूंसी थी, येस आपने सही गैस किया, मेरी लास्ट वीडियो ये मिनियेचर थौर्ड हैमर्स थी, जो मैंने एरेजर से बनाय थे, अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो लिंक यहां दिया वा है, इसलिए इसलिए इ मिनियेचर थौर हैमर्स अच्छी लगी या आज की ये क्याप्टन मेरीका मिनियेचर शील्ड नीचे कमेंट बॉक्स में लिखके मुझे सरूर बताना, क्याप्टन मेरीका की मिनियेचर शील्ड बनाने के लिए हम माकेट से ये एम सील लाएं, एम सील किसी दुकान पे असा मिक्स कर देंगे अच्छे से मिक्षर रेडी हो गया है अब हमने डो स्लीट की प्याइटी है जो पिल्कुल सेम है और थोरी क्याप्टन अमेरिका की शील्ड जैसे है अब हम इस एम सील को इसके अंडर लगा के इसको प्रेस कर देंगे आफी सेमसील दोनों प्लेट्स के बीच में पेस्ट हो गई है हमने ओवर्नाइट इसको ड्राय होने के लिए रखाता अब हम स्पून से इसको टच करेंगे और धिखेंगे यह हार हो गया और नहीं अब हम इन दोनों प्लेट्स को अला कर लेंगे अब हम इसको एक प्लॉस से क्रीन कर लेंगे अब हम एक कमपस लेंगे और उसे सर्कल्स ट्रॉ कर लेंगे हमने सर्कल्स के मार्क्स बना लिया है इस पे हमने इसी तरह से स्टार भी ड्रॉ कर लिया है चलो इसको पेंट करें कर दो अब हम अब हम हम इसको पादाब लेंगे अब हम इसको पादाब लेंगे मेरी मिनियेचर क्याप्टन मेर का शील्ड रेडी हो गई है और मैं इसके साथ बहुत कुछ कर सकता हूँ मैं इसको अपने पेंसिल बॉक्स में भी रख सकता हूँ और मेरी मिनी थार हैमर के साथ भी खेल सकता हूँ मैं इसको एक Miniatur Captain Merleaux की कीचेन भी बना सकता हूँ और मैं इसको एक पैंड भी बना सकता हूँ मैंने अपनी Captain Merika वी शील्ड के पीछे एलास्टिक लगा लिये अब मैं इसको पैंड के दिखाता हूँ आपको मेरी Captain Merika को Miniatur मेरी शील्ड कैसी लगी नीचे कमेंट बोक्स में लिखके बताना आप मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बाई